नमस्कार मैं प्रेणा शर्मा आप देख रहे हैं वीवीसी नियूज इंडिया श्रवन मास में श्रवन कुमारवन वीक्यर एंजियू के कारिकलताओं द्वारा व्रद्द लोगों को एक दिन की धार्मिक स्थलों की यात्रा पल ले जाया गया इस यात्रा का शुभारम गौलियर नगलनिगम कमिशनर किशोर कान्याल ने हरी जंडी दिखा कर किया इस यात्रा में व्रद्द जनों को रामलला धाम ओलचा, उन्नाव वाला जी एवं पितामरा पीट दतिया के दर्शन कराए जाएंगे साथ ही सभी यात्रियों के भोजन, चाय नाश्ता एवं मेडिकल सुविधाओं का भी पूर्ण ध्यान रखा जाएगा कारिक्रम में ग्वालियर नगलनिगम कमिशनर किशोर कन्याल, NGO के जॉइंट सेक्रेटरी भासकर शर्मा एवं शहर के वरिष्ट एवं सामाजिक लोग उपस्तित रहे को इस तो बहुत बहुत ही शुप कारें इनके दोरा किया गया है को एक तीर थी आत्रा जो कराई जा रही है जिसमें दत्या माई भी शामिल है, रामलला सरकार भी है, उन नाओ का भी शामिल है और यह तो एक जैसे स्रमण कुमार जैसा काम यह लोग ने किया है। कि इस एज में कई बार हैसो होते हैं कि उनके खुट कि बच्चों तक यह नहीं कर पाते। तो जो गुरूप आया है सामने, इसके बहुत अच्छा काम किया है। मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने देखा उनके चेहरों में बहुत खूशी थी, जो लो तीर थियात्रा में जा रहे हैं, हमने केवल यही बोला कि जब तीर थियात्रा में जाये तो प्रिकॉशन जुरू बगते हैं, गाड़ी जब जाये तो स्पीड उसकी जाता नहीं होन काने पिन का ध्यानक है और लोगों ने बहुत अच्छी से चीजा उग्राइस किये जगे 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 पर मापे मंदिर में इन्होंने बात करके पहले से विवसा करके ता कि जब यह महापे दर्सिंदी जाएंगे तो कोई समस्सा नहीं आएगी तो मेरे को लगता है कि इन प प्रूफ किया है कि यह लोग बच्चों के रूप में काम कर रहे हैं यह बहुत अच्छी चीज है और उनको खुद भी बच्चों को सीख लेनी चाहिए कि हमें अपने बच्चों का ध्यान दगना चाहिए अल्टिमेटली आज हम जवान है कल को हम भी व्रद होंगे तो जैस मैं आज तक नहीं देखी क्योंकि मेरी 62-63 साल की यह जो गई लेकिन मैं उन्नाव बाला जी के दर्शान आज ही करूंगी बस और उसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है और जिन जो हमें ले जा रहे हैं सबसे पहले इश्वर उनकी वह वनों कामना फून करें जैसी मेरी करी दो आपको अपने बच्चों को संदेश देना है वह को संदेश देना वह वैसे परिशान रहें तो वह वैसे सुख रहे रहें और इसी तरह हमसे भी जुड़ा रहे और हमारी शेवा करता रहे जोएंट सेक्रिम अपने एंजी उगा हमारी टीम के जो सदस्स हैं उन्होंने एक योजना बनाई कि जिसमें हम लोग ऐसा काम करें जो हमारे परसनल लेया किसी ऐसे सुछल लोगों के निये नहीं ऐसे जन हित में काम करें जिससे उनके चैरे पर समाइल आ साके और हम लोग को इन फ्यूचर मिल सके और आने वाली पीडिस्टीच को सीखे तो अधनिये संदी भिया कोशा द्यक्ष हैं उनका वक्त अभी थे कि हम लोग किसी ऐसे जनों को लेकर यात्रा पर जिनके मतलब सपोर्टिंग में कोई ना हो तो हमें आप नाराइंड आश्रम जो है उनके अमन लक्ष हमारा है एक हॉस्पिटल इन्वेंशन करना कि हम ऐसा हॉस्पिटल जो बच्चों के लिए यहां हार्ट हॉस्पिटल नहीं है कोई बड़े कैंसर हॉस्पिटल नहीं है हमारे बगल में पीशे आप जो घर देख रहा है इसमें बहुत बढ़ी श्रती हुथी जिसमें हमने माना हो नाम का बच्चे की मदद करते हुँ उसको खो दिया तो हमारा संकल पर आने वाले समय में हम लोग एक ऐसा हॉस्पिटल पहले डिस्पेंसरी करेंगे एक हॉस्पिटल करेंगे जिसके अंदर कम से कम हजार बिस्टरा का बैड हो और बच्चों के लिए स्पेशली हाट रांस्प्लांट और कैंसर जैसे बिमारी के लड़ने के लिए हॉस्पिटल बना सकते हैं तो क्या उस हॉस्पिटल में जो सोविजाय दी जाएंगी वो मुक्त में बिल्कुल निशुल करेंगी हम लोग कोशिश में हैं कि टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल जो ह खर्चा हम जैसे आप लोग जैसे लोग सदा सईयो करते हैं उसके अंगेस्ट हम लोग काम करें